कार दोस्तो मैं हूँ दोक्तर नोशाद इन्वी जानन कोलोनी फीजियो धेरपिस्ट दोस्तो यह जो पेसेंट है इनको साइटी का प्रोब्लम थी और इनको कमर से लेके टांग में दर्द रेता था पुए टांग में पांच साल से तो दोस्तो इन्होंने यहां पर आकर ट्री तो आपने कहां गहां दिखाया जी मिया पानी पदका कोई उस्पीटल असन चोटा बड़े-बड़े हैं और मेरे अमरा आई दो-दो बार होचींगी दो वार आई अचींगी और मैं कोई उस्पीटल बड़े-बड़े हैं से ने छोटा एग जिसमें जाहां यह नहां दोला तो मेरे दाक्तर साब से बोला कि मुझे आप जीने की कोई इच्छाई नहीं दिखती। मेरे कोई थाई नहीं कि इसमें कुछ अराम का हूँ यह नहीं। इननने मुझे बता तुम इलाज करवा और उमीद रखो, इंसा अराम हुआ। तो क्या रात को नींद आती दी? जीने की इतना परेशान थी। तो बड़े होस्पिटलों में कहा कहा दिखाया और उन्होंने जो टेस्ट वगेरा करवाई थी। क्या बोला उन्होंने यह बोला ऑप्रेशन होगा और शिवा इसका कोई लाज है। अच्था से ओप्रेशन बोल दिया। इन्हें ऑप्रेशन में ओप्रेशन की इतना बताया थ हो सकता है। कि इनका ख़र्चा दो लाग से उपर का बताया था और इस बिना उपरेशन के ठीक नहीं होगी ये बोला था होस्पिटलों में पांच साल से इने दर्द था उन्होंने बहुत जगे दिखाया दर्द तो इन पांच सालों में ये बिल्कुल उम्मीदार चुकी थी जब ये मेर आप जाओ लगातार आपको अराम जरूर होगा तो दोस्तों इस फीजियो थेरपी से और एक्यूप्रेसर थेरपी और नियोरो थेरपी इन सब का कॉंबिनेशन करके हम थेरपी देते हैं इससे काफी लाज प्रसें ठीक हो जाते हैं और इसी दास की वज़े से इने पेट मे पर सब्सक्राइब ज़े लेट प्रस्ति दीना आग मीच का है मुझे सारा सारा दिन हो गया ऐसे लेटे लेटे पुरा फुरा दिन हो गया इतनी परइसान थे जिंदगी खतम हो जा तो वह अच्छा है इतनी परइसानी और पैर क्रीशना लगा जब यह बढ़ा कर पारके अ अराम से जाना होता है भाहर भी जाती हूं रूम पे आती हुं अब तो मैं इंसाला थीक हो निए आपके है लिए बिलकुल नीज खांक होता है रह दर्द मेरे कमर सा लगाई कदिका अब सफ नों अब पहरों में सीर तक अथा कि इस्तेरा कि इनके गर्दन में विता था और सर में विता था और कमर से कुल्य से पूरी ट homem में दर्द जाता था जड़ेई और बातेों फूरी रात तरबते है데 िनौनेन अमेह इसारी बात है बताई dangeriv उनसरू हो गडहा बिल्कुल बढ़या जो मुझे यह उमीद होगी कि मैठ ठीक होगी अप्र उन्हें बहुत ज्यादा दर्द में आराम हो गया था और आराम होने के बाद इन्हें ऐसा लगा कि अब मैं ठीक हो जाऊंगे नहीं इनको ऐसा लगता था कि मैं साहिट थीक ना हू बर ये बस किसी उमीद से ही सोचा इन्होंने करवा के देखते हैं जब मैं बोल रहा था इनसे मुझे इतना भरोसा आनों साथ लोक्टर बै कि हच से जाद है मुझे कोई भी बड़े से बड़ा डोक्रा रोक के दिखा एदरावादी रभींद्रा प्रेम होस्पिटल कि इतने होस्पिटल ऐसे हैं जो बड़े बड़े चार मार्च जो मेरे अब ध्यान भी नहीं है मैंने इतना दवाई गाई तो दो दिन तीन में इन्ने चार चार में इन्ने दवाई बता दी और एमर आईवी करवाई कुछ पैदा जोड़ाने को और रात हो नीन भी नहीं आते दें इनको पूर पूरी रात तो दोस्तों जिसको ओप्रेशन बोल दें तो ओप्रेशन न अगरवाए बिन ओप्रेशन के भी राज हो सकता है